Hello student, my name is Manish. मैं इस वीडियो पर बात करने वाला हूं छत्तीसगढ़ बोर्ड त्रैमासिक परीक्षा 2022-23 कक्षा ग्यारहवीं विषय जीव विज्ञान बायोलॉजी, समय दो घंटा, पूर्णांक रहेगा पचास अंकों का। निर्देश सभी प्रश्न अनिवार्य है। प्रश्न एक से पाँच तक प्रत्येक प्रश्न एक अंक का रहेगा। छः से ग्यारह तक दो अंक, बारह से लेकर उन्नीस तक तीन अंक, बीसवां प्रश्न रहेगा चार अंकों का, इक्कीसवां प्रश्न रहेगा पाँच अंकों का रहेगा, पचास अंकों का पूर्णांक दिया गया। किस तरह से प्रश्न दिए जाएंगे तो पहला प्रश्न है, निम्न स्तर का तंत्रिका तंत्र किस संघ में पाया जाता है, इसको बताना है। संघ का नाम यहाँ पर लिखना है। ऐसे आवर्त बीजी पौधों का उदाहरण लिखिए जिसमें जड़ तंत्र विकसित नहीं होता है। आरबीसी के बनने की प्रक्रिया क्या कहलाती है, इसके बारे में आपको उत्तर करना है। सबसे छोटी कोशिकांग का नाम यहाँ पर लिखना है। चौथे प्रश्न पर अमीनो अम्ल के बहुलीकरण से क्या बनता है, ये भी एक अंक का प्रश्न है। प्रकंद की दो विशेषताएं यहाँ पर आपको लिखना है। बाष्ट रेशा क्या है या कहाँ पाया जाता है, इसके बारे में उत्तर लिखना है। दो विशेषताएं, पहला पॉइंट के लिए एक अंक, दूसरे पॉइंट के लिए एक अंक, दो अंक का प्रश्न रहेगा। यहाँ पर बाष्ट रेशा क्या है और यह कहाँ पर पाया जाता है, इसके बारे में आपको उत्तर देना है। लिगामेंट और टेंडन में दो अंतर लिखना है, दो कॉलम बनाएंगे, उसके बाद इसका अंतर देना है। लिगामेंट एंड टेंडन के बारे में दो अंक का ये प्रश्न है। पॉलीराइबोसोम क्या है, यह क्या करता है, इसके बारे में आपको उत्तर देना है, ये भी दो अंक का प्रश्न है। उसके बाद दसवां प्रश्न यहाँ पर दिया गया है, बायोनिक्स क्या होता है, इसके बारे में आपको उत्तर देना है। दसवां प्रश्न, इस सभी का उत्तर हम लोग अगले वीडियो पर देखेंगे। तो वीडियो को शेयर करना है, लाइक करना है, यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लेना है। माइटोटिक यानी कि समसूत्री जहर किसे कहते हैं, मोस्ट आईएमपी ये प्रश्न दिया गया। बायोनिक्स और समसूत्री जहर किसे कहते हैं, इसके बारे में आपको उत्तर लिखना है। उसके बाद ये दो अंक वाले प्रश्न खत्म हो गए। दलदली स्थानों में उगने वाले पौधों में जड़ ऋणात्मक गुरुत्वानुवर्ती क्यों होती है, इसके बारे में आपको उत्तर लिखना है। डेढ़ अंक के लिए पहला, डेढ़ अंक के लिए आपको दूसरा, तो तीन अंक का ये प्रश्न रहेगा। पुष्प आरेख व पुष्प सूत्र क्या है, मोस्ट इम्पॉर्टेंट है, हंड्रेड परसेंट ये क्वेश्चन आपको एग्जाम पर देखने को मिलेगा। तीन अंक के लिए ये प्रश्न आपको दिया गया है। टाइलोसिस अभी मासिक आकलन पर पूछा गया था, ये क्वेश्चन आपको हंड्रेड परसेंट याद कर लेना है, मोस्ट आईएमपी है। मासिक आकलन और ये त्रैमासिक आकलन पर भी ये क्वेश्चन आ रहा है। तो टाइलोसिस क्या है, संक्षिप्त टिप्पणी आपको लिखना है, तीन अंक के लिए ये भी प्रश्न है।
हिस्टेमिन, हिपेरिन, सीरोटोनिन का कार्य यहाँ पर आपको लिखना है। प्रत्येक के लिए एक एक अंक आपको है, तो तीन अंकों का ये प्रश्न। हिस्टेमिन, हिपेरिन, सीरोटोनिन का कार्य बताना है, फंक्शन। गुणसूत्र बिंदु की स्थिति के आधार पर गुणसूत्र का वर्गीकरण केवल चित्र के द्वारा समझाइए। मोस्ट ये इंपॉर्टेंट है। गुणसूत्र बिंदु की स्थिति के आधार पर गुणसूत्र का वर्गीकरण केवल चित्र के द्वारा समझाइए। चिकित्सार्थ अभिकर्ता के रूप में प्रयोग आने वाली प्रोटीन का पता लगाइए। प्रोटीन की अन्य उपयोगिताओं का लिखिए। उपयोगिताओं को यहाँ पर आपको लिखना है। तीन अंक के लिए प्रश्न दिया गया है। उसके बाद बात करते हैं यहाँ पर अगला प्रश्न क्या दिया गया है, ये भी आप लोगों के लिए मोस्ट इम्पॉर्टेंट है। समसूत्री विभाजन के ऊपर क्वेश्चन जरूर पूछा जाता है। समसूत्री विभाजन प्रोफेज एनाफेज को सचित्र आपको समझाना है, डेढ़ अंक और डेढ़ अंक, यानी कि टोटल यहाँ पर तीन अंक के प्रश्न दिए जाएंगे। एक ही पौधों की पत्ती का छाया, उल्टा वाला भाग देखें और उसके चमक सीधे वाले भाग की तुलना करें, कौन सा गहरे रंग का होता है और क्यों। मोस्ट इम्पॉर्टेंट आईएमपी ये क्वेश्चन है, इसको आपको याद करना है। संक्षिप्त टिप्पणी लिखना है त्रिज्या सममिति के बारे में। साइनोबैक्टीरिया क्वेश्चन आता है, एंजियोस्पर्म, कोलेरा, ये चारों के बारे में आपको उत्तर लिखना है। चार अंक का रहेगा, प्रत्येक एक एक अंक के लिए यहाँ पर प्रश्न दिया गया है। पांच जगत वर्गीकरण को आपको समझाना है, तो ये क्वेश्चन आपका हंड्रेड परसेंट फंसेगा ही फंसेगा। ये क्वेश्चन आपको देखने को मिलेगा। समसूत्री विभाजन आपको देखने को मिल सकता है। तो ये सभी प्रश्नों को आपको याद कर लेना, इनका सॉल्यूशन हम लोग अगली वीडियो पर देखेंगे। ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक इस वीडियो को शेयर करें। धन्यवाद।